नरसिंह लीला में एक जो विषय है उसके बारे में मैं चर्चा करूंगा कि नरसिंहदेव स्वयं क्या बोलते हैं इस लीला में। श्रीमद् भागवतम के सातवें स्कंद में नरसिंहदेव की लीला का वर्णन आता है। वास्तव में अधिकांश जो वृत्तांत है वो प्रहलाद के जीवन के बारे में है, उनकी शिक्षाओं के बारे में है, उनके कार्यों के बारे में है। और जब नरसिंहदेव प्रकट होते हैं, नरसिंहदेव जब हिरण्यकश्यप का उद्धार करते हैं, उनका वध, उसका वध करते हैं, उसके बाद में प्रहलाद नरसिंहदेव को प्रार्थना करते हैं, अर्पण करते हैं और बहुत विख्यात प्रार्थना है वो। पर नरसिंहदेव स्वयं क्या बोलते हैं तो यह काफी रोचक है समझने के लिए। तो नरसिंहदेव जो है वो <clears throat> जो नौवा, सातवें स्कंद का नौवा अध्याय है उसमें तीन श्लोक बोलते हैं और जो दसवां अध्याय है उसमें लगभग सात आठ श्लोक बोलते हैं। तो खास करके जो प्रहलाद महाराज को नरसिंहदेव बोलते हैं वो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे और उससे जो नरसिंहदेव के जो का भाव है वो समझने का प्रयास करेंगे हम। तो अभी जब कोई व्यक्ति कुछ वचन बोलते हैं तो वास्तव में उसके द्वारा न केवल वो कुछ वो अपने होठों से या मुंह से बोल रहे हैं, पर उनके हृदय में क्या है वो व्यक्त होता है। कभी-कभी व्यक्ति अपने हृदय में क्या है वो छुपाने का प्रयास करते हैं, पर खास करके हमें हमें जिनसे बहुत स्नेह होता है, जिनसे बहुत प्रेम होता है, जब उनसे हम बात करते हैं तो हमारे जो वचन होते हैं हमारे हृदय का एक प्रतिबिंब, हृदय का एक व्यक्त रूप प्रकट करते हैं हमारे सामने। तो तो अभी हम जो है नरसिंहदेव नौवें अध्याय में क्या बोलते हैं ये इसका एक श्लोक चर्चा करेंगे और ऐसे जितना समय है हमारे पास उसमें हम बाकी श्लोकों की चर्चा भी करेंगे। तो अभी ये जो है बावनवा श्लोक है सातवें सातवें स्कंद के नौवें अध्याय का। श्री भगवान उवाच प्रहलाद भद्र भद्रम ते प्रीतोहम ते असुरोत्तमा वरं वृष्णि वरं वृणीष वापि त्वं कामपूरोऽस्म्यहं नृणाम। तो प्रहलाद भद्र भद्रम ते, हे प्रहलाद आपके प्रति आपका सब परम कल्याण हो। भद्र भद्र भद्रम ते, भद्र मतलब आप बड़े ही मधुर स्वभाव के हो, आप बड़े जेंटल हो, तो आपके प्रति कल्याण हो। प्रीतो अहम ते असुरोत्तमा, मैं आपके प्रति बहुत प्रसन्न हूं। वरम वृणीषाभिमतम, वर जो भी चाहिए आपको, असुरोत्तम वो कहते हैं, आप आप असुरों में सर्वोत्तम हो और आपको जो भी वर चाहिए, वृणीश, वृणीषाभिमतम, आप पूछो मुझे, पूछे अभिमतम, जो भी चाहिए। मतम मतलब यहाँ पे वास्तव में ये केवल इच्छा नहीं है, ये बुद्धि से निर्धारित किया हुआ कोई संकल्प है। जैसे आपका मत क्या है हम कहते हैं, तो मतलब मत मतलब केवल आपकी इच्छा क्या है हम नहीं बोल रहे हैं, मत मतलब आपने आपके विचार करके क्या फैसला किया है वो मुझे बताओ, आपके क्या क्या आपका निश्चय है। काम पूरोस्म्य अहम नृणाम, तब ये काम पूरो ये बहुत सुंदर शब्द है। अब जैसे मायापुर है, मायापुर ऐसे अलग अलग, अभी मायापुर के अलग अलग अर्थ है आचार्य ने बताया है, पर एक अर्थ है कि योग माया का पुर है, माया देवी का पुर है। जैसे पुर मतलब जगह या स्थान, तो कामपुर मतलब वो कह रहे हैं कि भगवान कौन है, वो हमारे इच्छाओं को पूरे करने वाले व्यक्ति है। अस्म्य अहम नृणाम, मैं लोगों की इच्छा पूरी करता हूं। तो इस श्लोक में हर हर पंक्ति में भगवान कुछ महत्वपूर्ण चीज बता रहे हैं कि हे प्रहलाद तुम्हारा कल्याण हो, पहले श्लोक में बता रहे हैं। दूसरे दूसरे पंक्ति में, दूसरे पंक्ति, पहली पंक्ति में, दूसरी पंक्ति में बता रहे हैं कि हे प्रहलाद मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हो चुका हूं और तुम अभी वर मांगो, और न केवल वर मांगो, उस कहते आश्वासन दे रहे हैं कि मैं वर पूरा करता हूं, मैं वर पूरा करने वाला स्रोत हूं। काम पूरोस्म्य हम नृणाम। तो अभी ये जो प्रार्थना, ये जो वचन भगवान बोल रहे हैं वो किस परिस्थिति में बोल रहे हैं ये हम समझेंगे, और फिर ये वचनों का क्या महत्व है ये भी समझेंगे। अभी भागवत में एक जो संदेश है वो, वो हमें कई बार दिखता है कि इस जगत में सबके साथ बुरी चीजें होती हैं। अगर किसी भी व्यक्ति से हम बात करते हैं, आ, आ, आप अपने रिश्तेदारों को जानते होगे, दूसरे भक्तों को जानते हो, हम लोग जितने लोगों को जानते हैं कि everybody's history has a tragedy in it. किसी भी व्यक्ति के इतिहास के बारे में अगर हम उनसे पूछेंगे तो न कोई ना कोई दुर्भाग्य है उनके जीवन में। इस जगत में किसी का जीवन हमेशा सुखी नहीं होता है। कुछ कुछ लोगों के जीवन में दुर्भाग्य अभी भी चल रहा है।
तो <clears throat> यह जो है ये साधारण सवाल होता है, किसी भी विचारवंत व्यक्ति में आता है कि इस दुनिया में बुरी चीजें क्यों होती है, और खास करके इस दुनिया में अच्छे लोगों के साथ बुरी चीजें क्यों होती है, और, और अगर उसके ऊपर धार्मिक लोग हो गए तो फिर भगवान ऐसे क्यों होने देते हैं। तीन सवाल है, बुरी चीजें क्यों होती है जगत में, अच्छे लोगों के साथ बुरी चीजें क्यों होती है, और तीसरा है भगवान ऐसे इस तरह से अच्छे लोगों के साथ बुरी चीजें क्यों होने देती है। तो श्रीमद् भागवत है, खास करके भागवत, पर रामायण और महाभारत भी ऐसे ही सवालों का उत्तर एक तरह से दे रहे हैं। पर वास्तव में वे क्या करते हैं, वो सवाल को बदल देते हैं। ये सवाल नहीं जवाब देते हैं कि why do bad things happen to good people, वो सवाल को बदल के कह, क्या किस सवाल का जवाब वो प्रस्तुत करते हैं कि when bad things happen to good people what do good people do. अच्छे लोगों के साथ बुरा क्यों होता है, इसका एक तत्वज्ञान के स्तर पे जो है हमारे आच-, हमारे शास्त्र जवाब नहीं दे, देते हैं कभी-कभी, पर अधिकांश रूप से वो क्या कर रहे हैं, वृत्तांतों के द्वारा, व्यक्तियों के जीवन के द्वारा वो क्या कर रहे हैं, जब अच्छे लोगों के साथ बुरी चीजें होते हैं तो वो अच्छे लोग कैसा कार्य करते हैं, तो अच्छे लोग क्या करते हैं, यह जवाब जो है शास्त्र देते हैं। और इसके कई उदाहरण हैं। अगर हम देखते हैं परीक्षित महाराज कि उनका वही भागवतम के प्रधान, प्रधान श्रोता है, उनके जीवन के साथ क्या हुआ, उनके जीवन में छोटी सी गलती थी उनकी एक, कि उन्होंने एक ऋषि का अपमान किया, और वह भी छोटा सा अपमान था, पर उसके लिए क्या हो गया, उनको मृत्यु दंड दिया गया सात दिनों में। ये बहुत बड़ा बहुत एक न केवल ये बड़ा शाप है, पर ये एक बड़ा अन्याय है, छोटे से गुनाह के लिए इतना बड़ा शाप दे देना। तो अभी जब भी हमारे साथ कुछ बुरा होता है तो हमें लगता है कि ऐसे क्यों हुआ, ऐसे क्यों हुआ, ऐसे क्यों हुआ, मन में घूमते रहता है। तो अभी शुकदेव गोस्वामी क्या कर रहे हैं भागवतम में, वह बता रहे हैं परीक्षित महाराज को कि इस जगत के इतिहास में कई बार अन्याय हुआ है और कई लोगों के साथ तुमसे भी बहुत बड़ा अन्याय हुआ है, और उसका एक उदाहरण है यहाँ पे प्रहलाद। अभी हम उनको प्रहलाद महाराज आदर से कहते हैं, पर ये पूरी लीला में जो प्रहलाद महाराज होते हैं वो एक बालक है। तो वास्तव में प्रहलाद एक राजकुमार है, प्रहलाद है वो।
तो प्रहलाद जो है पांच साल के बालक है, और पांच साल के बालक क्या, क्या गुनाह कर सकता है जिससे कि कोई उन, उन पे जुल्म करे, कोई उन पे अत्याचार करे और यहाँ तक कि कोई उनका वध करने का प्रयास करे। तो अभी ऐसा प्रहलाद का जीवन रहा है और ऐसे जीवन के बाद नरसिंहदेव प्रकट हुए हैं और नरसिंहदेव बड़े क्रोध में थे। उन्होंने हिरण्यकशिपु का वध किया एक युद्ध के बाद, और फिर वे शांत नहीं हो रहे थे बिल्कुल किसी और की प्रार्थनाएं के द्वारा। तो तभी प्रहलाद ने, छोटे से बालक थे और नरसिंहदेव बड़े क्रुद्ध थे, पर उनको अपनी प्रार्थनाओं से शांत, शांत किया है। न केवल शांत किया है पर प्रसन्न किया है। तो शांत मतलब क्या, कोई नकारात्मक भावना है, क्रोध है, तो क्रोध से वो शांति तक आते हैं। पर प्रसन्नता मतलब शांति के परे है, सुख हो जाए, बड़े प्रसन्न हो जा गए हैं वो। तो इस तरह से प्रहलाद के वचनों के द्वारा नरसिंहदेव का जो भाव है वो पूर्णतया परिवर्तित हो गया है, वो बड़े ही प्रसन्न हो गए हैं। तो सबसे पहला जो है कि अगर हम किसी व्यक्ति की शक्ति को समझना है तो शक्ति हम कैसे समझ सकते हैं? एक तरह से है कि हम देख सकते हैं कि वो कितने पहलवान हैं, उनके जो मसल्स है, उनके हाथ पैर कितने कम, कितने मजबूत है, कित, उस तरह से शायद हम समझ सकते हैं कि वो कितने शक्तिशाली है। पर उससे महत्वपूर्ण है कि वो व्यक्ति कोई बड़ा शक्तिशाली व्यक्ति है, उनके सामने किस तरह से प्रस्तुत होते हैं। कोई बड़ा ही पहलवान होगा पर वो उससे बड़े पहलवान के सामने चला जाएगा या किसी राजनीतिक के सामने चला जाएगा, कोई उसके पास, किसी के पास कोई बंदूक है उसके सामने चला जाएगा, तो पहलवान भी शायद डर जाएगा। तो किसी व्यक्ति की शक्ति को हमें समझना है तो हम कैसे समझ सकते हैं? वह इससे समझ सकते हैं कि वह किसी खतरनाक व्यक्ति के सामने किस तरह से प्रस्तुत होता है। तो हम देखते हैं कि प्रहलाद के क्या लक्षण था कि वे सबसे पहले जो नरसिंहदेव, जो हिरण्यकशिपु थे, हिरण्यकशिपु के सामने बड़े ही निर्भयता से प्रस्तुत हुए थे, बिल्कुल उन्होंने भय व्यक्त नहीं किया था। और उसके बाद में जो है, अगर यही यही पर्याप्त नहीं है तो उसके बाद में उन्होंने क्या किया है, उन्होंने जो है अभी नरसिंहदेव के सामने भी बड़े ही निर्भयता से वो प्रकट हुए हैं, वो, वो प्रस्तुत किया है उन खुद को। तभी ऐसे बताया गया था नरसिंहदेव इतने क्रोधित थे कि लक्ष्मी देवी भी उनके सामने जाने को तैयार नहीं थी। और ऐसे परिस्थिति में जब प्रहलाद उनके सामने गए और प्रहलाद ने पूर्णतया निर्भयता से क्या किया? निर्भयता से उन्होंने अपना प्रार्थनाएं अर्पण की। तो यही तो यही जो है यह बड़े ही विलक्षण बात है। तो मैं यहाँ पे जो एक पावर पॉइंट है, पावर पॉइंट को मैं एक ब्लैक बोर्ड के बारे में की तरह से यूज करूंगा और कुछ इंग्लिश में टाइप करूंगा जैसे मैं बोल रहा हूं, और उसको मैं Hindi में समझाऊंगा। और हर एक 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 श्लोक जो है उसको समझाने के बाद हम कुछ दो मिनट के लिए विराम लेंगे। किसी कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं और फिर उसके आगे हम आ जाएंगे। तो अभी जो है हम देख रहे हैं यहाँ पे ये सातवें किसी व्यक्ति की शक्ति है उसको हम किस तरह से समझ सकते हैं, ये हम अभी सात सातवें स्कंद के नौवें अध्याय के बावनवें श्लोक के आधार पर हम चर्चा कर रहे हैं ये। तो यहाँ पर जो है चर्चा करने का भाव ये है कि किस तरह से कोई व्यक्ति की शक्ति का हम गणना कर सकते हैं। तो हम एक पहले किसी how well built they are, वो क्योंकि वो कितने शारीरिक स्तर पे शक्तिशाली है। तो अभी इस पे तो कोई देखेगा तो प्रहलाद जो है नो, वो कोई बड़े छोटे से पांच साल के बालक है, तो वो कोई बड़े शक्तिशाली नहीं है एक तरह से देखे जाए तो। हम्म see how they stand up to cruel people. Yes, तो जो क्रूअल, जो क्रूर व्यक्ति है उनके सामने वो कैसे खड़े रहते हैं। कभी कभी छोटा सा व्यक्ति होता है, कोई बड़ा क्रोध क्रूर व्यक्ति है, उसको उसका सामना बड़े निर्भयता से करता है। यह उससे हम उनका उनकी शक्ति है, उनका साहस है, हमें दिखता है। उसके साथ साथ कोई व्यक्ति क्रूर होता है और कोई व्यक्ति क्रोधित होता है। क्रूर मतलब क्या? अंदर से ही वो घृणास्पद कार्य करते हैं, अत्याचारी अन्यायपूर्ण कार्य करते हैं। आ, पर कोई है कि अभी अभी क्रोध में आ गया, वो क्रुद्ध नहीं है, वो क्रूर नहीं है पर क्रोधित है अभी। तो ये जो है ये नर्स पहले जो है हिरण्यकशिपु के सामने प्रहलाद कैसे खड़े होते हैं और अभी अभी वो नरसिंहदेव के सामने कैसे खड़े होते हैं। जो देवतागण होते हैं वो हिरण्यकशिपु सामने खड़े रहने के लिए तैयार नहीं होते हैं और नरसिंहदेव भी इतने क्रोधित होते हैं कि ज्यादा कोई प्रार्थना अर्पण करने के लिए तैयार नहीं होता है। कि अगर आप देखेंगे प्रहलाद महाराज की प्रार्थनाएं और बाकी सब देवताओं की प्रार्थनाएं, बाकी सब देवताओं की प्रार्थना क्या है, एक श्लोक दो श्लोक है। प्रहलाद महाराज की प्रार्थनाएं जो है लगभग वो चालीस श्लोक से अधिक है।
तो मतलब क्या है, कोई व्यक्ति बड़ा क्रोधित है तो हम कुछ एक वचन बोलते हैं, एक वाक्य बोलते हैं, दो वाक्य बोलते हैं, और अगर उनका क्रोध शांत नहीं हो रहा है तो हमें डर लगता है मैं जितना ज्यादा बोलूंगा उनका क्रोध और बढ़ जाएगा, तो चले जाओ यहाँ से, उनके क्रोध का मैं शिकार नहीं बनना चाहता। तो क्या होता है, तो प्रहलाद उनके सामने खड़े रहते हैं, पचास चालीस से अधिक श्लोक बोलते हैं, और फिर न केवल उसका, न केवल वो खड़े होते हैं उनके सामने, सी किसी व्यक्ति की शक्ति कैसे, see how they calm angry people. अभी कोई बड़ा क्रोधित हो गया है और उनका सामना करता है, न केवल खड़ा रहता है पर इस तरह से बोलता है कि वो व्यक्ति शांत हो जाते हैं, पूरी तरह से शांत हो जाते हैं, प्रसन्न हो जाते हैं। बोले ये तो क्या आपके पास चमत्कारी शक्ति है, ये कैसे किया आपने, कैसे आपने किसी को इस तरह से शांत कर दिया है। तो ये प्रहलाद दर्शा रहे हैं उनकी शक्ति। और हमें कैसे पता है कि भगवान शांत हो गए? एक तरह से हम देख सकते हैं कि किस तरह से वार्तालाप कर रहा है कोई व्यक्ति, उससे हम देख सकते हैं कि उनका, उनके चेहरे पे क्या हाव भाव है, शांत हो गया। पर भगवान स्वयं बता रहे हैं, प्रीतो उसमें हम, मैं आपसे प्रसन्न हो गया हूं। तो यह भी एक तरह से एक चमत्कारिक परिवर्तन है। कोई व्यक्ति बड़ा क्रुद्ध है और उस व्यक्ति को शांत कर दिया है, तो ये प्रहलाद महाराज की शक्ति इस श्लोक में दर्शाई जा रही है। पर न केवल उनकी शक्ति है यहाँ पे, उसके साथ क्या है, अभी प्रहलाद महाराज एक छोटे से पांच साल के बालक है, नरसिंहदेव जो है परम पुरुषोत्तम भगवान है, और वे अभी हिरण्यकशिपु का जो सिंहासन है, वास्तव में सारे विश्व के सम्राट का वो सिंहासन है, उस पे वो बैठे हैं और प्रहलाद उनको शांत कर रहे हैं। और नरसिंहदेव क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि तुम्हारा कल्याण हो, may there be auspiciousness for you, भद्रम ते। तो अभी यहाँ पे भगवान क्या कह रहे हैं कि हे प्रहलाद, तुम्हारे जीवन में अब तक बहुत संकट आए, बहुत विपत्तियां आई, तुमने बहुत चुनौतियां का सामना किया है, तुमने वास्तव में बहुत अन्याय सहा है, पर अभी मैं तुम्हें यह आशीर्वाद देता हूं कि may there be auspiciousness for you. हे प्रहलाद, अभी तुम्हारे जीवन में कल्याण हो। प्रहलाद भद्र भद्रम ते। तो आज हम नरसिंहदेव के नरसिंहदेव के आविर्भाव के दिन पर नरसिंहदेव का दर्शन करने जाएंगे, तो हम भी आकांक्षा कर सकते हैं कि किसी दिन हम भी हमारी सेवा के द्वारा, हमारे जीवन के द्वारा भग-, भगवान को इस तरह से प्रसन्न करें कि भगवान हमसे कहे कि भद्र भद्रम ते, कि जैसे वो प्रहलाद से कह रहे हैं प्रहलाद भद्र भद्रम ते, कि जैसे वो कि भगवान जैसे उनसे प्रसन्न हो गए हैं, उनका कल्याण हो ऐसे कह रहे हैं, ऐसे भगवान हमें भी कहे। तो वास्तव में ये न केवल एक ऐतिहासिक प्रसंग है कि जब भगवान ने प्रहलाद, भगवान ने प्रहलाद, भगवान और प्रहलाद के बारे में कुछ के बीच में कुछ आदान प्रदान हुआ है, पर वास्तव में यह ऐसा है कि not just a historical incident, ऐसे नहीं कि ये इतिहास में का एक प्रसंग है, but a reflection of what should happen in our heart, कि ये एक उदाहरण है, एक प्रतिबिंब है कि हमारे हृदय में क्या होना चाहिए। हम ऐसे आकांक्षा कर सकते हैं कि ऐसे मेरे हृदय में हो जाए। भगवान जो है हम सबके हृदय में है। सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टो, मैं सबके हृदय में हूँ भगवान कहते हैं। तो भगवान हमें भी कहे प्रहलाद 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 भद्र भद्रम ते। और फिर दूसरी चीज क्या कह रहे हैं, प्रीतो हम, मैं आपसे प्रसन्न हूं। और इसे बताया कि उनकी शक्ति का प्रति, पर, शक्ति का प्रतिनिधित्व है, पर उसमें एक और चीज क्या कह रहे हैं, असुरोत्तम। असुरोत्तम मतलब <clears throat> कि आप असुरों में उत्तम हो। <clears throat> अभी साधारणतया हम प्रहलाद को असुर नहीं मानते, प्रहलाद तो एक महान भक्त है, पर उनका जन्म असुर कुल में हुआ है। और Bhagavad-Gita में भी भगवान कहते हैं कि अपने द, द, दस, दसवें अध्याय में, वो विभूति योग नाम का अध्याय है, <clears throat> तभी वो कहते हैं दैत्यानाम प्रहलादश्चास्मि, कि दैत्यों में मैं प्रहलाद हूं। अभी ये कहने का भाव क्या है कि साधारणतः दैत्य जो होते, दैत्य दानव असुर जो होते हैं, वह क्रूर स्वभाव के होते हैं, वो भक्त नहीं होते हैं। पर प्रहलाद उन सब असुरों में तुम उत्तम हो, क्योंकि तुम्हारा चरित्र इतना महान है, तुम्हारी भक्ति इतनी दिव्य है कि वास्तव में यह जो शब्द, यह आप सर्वश्रेष्ठ हो। अभी क्या ये ये श्लोक है, आचार्यगण बताते हैं कि ये, ये यहाँ पे प्रभुपाद जी ने भागवत में बताया कि असुरोत्तम है, पर कुछ आचार्य कहते हैं कि ये असुरोत्तम नहीं है, वहां से अगर हम अ निकाल देते हैं तो ये क्या होता है, सुरोत्तम हो जाता है। अब ये सुरोत्तम बड़ा विशेष है, क्योंकि क्या है कि वास्तव में प्रहलाद जो है, प्रहलाद सुर नहीं है, वो असुर है, पर प्रहलाद की जो भक्ति है, प्रहलाद की जो क्षमता है, वह देवताओं से भी बड़ी है। इसीलिए उनको क्या बताया गया है, सुरोत्तम।
तो ये असुरोत्तम भी कह, कह सकते हैं इसको हम, सुरोत्तम भी कह सकते हैं। तो कैसे होता है कि जो आचार्यगण होते हैं, कभी कभी भागवतम के श्लोकों में थोड़ा सा, थोड़ा कभी कभी भेद हो सकता है, ये, ये शब्द है या वो शब्द है, पर कोई भी शब्द हो, दोनों से भगवान का ही गुणगान हो रहा है और भगवान के भक्तों का ही गुणगान हो रहा है। और महत्वपूर्ण कह रहे कि अभी आपको जो वर चाहिए आप मांगो, मैं वर देने के लिए आपको तैयार हूं। न केवल तैयार हूं, कहते मैं, मैं सक्षम हूं। काम पूरो उसमें हम वरम वृणी, वृणी अभिमताम, क्या आप वर मांगो, मैं वर आपको दूंगा। तो अभी यह जो है भगवान, न केवल भगवान कह रहे हैं कि मैं प्रसन्न हूं, पर मैं आपको वर दूंगा। तो इंग्लिश में एक कहावत होती है, put your money where your mouth is. मतलब बड़ी बड़ी बातें मत करो कि अपना जो शक्ति है, अपना जो सामर्थ्य है, अपनी संपत्ति वहां पे लगाओ। तो भगवान वह कह रहे ठीक है, न केवल मैं आपसे प्रसन्न हूं, पर इतना प्रसन्न हूं कि आप जो भी मांगोगे मैं आपको यह दूंगा। तो यह जो है, यह यहाँ पे पहला श्लोक है जो भगवान कह रहे हैं प्रहलाद से। क्या है यह श्लोक? कि श्री भगवान वाच प्रहलाद भद्र भद्रम ते प्रीतो अहम ते सुरोत्तम वरम वृणीषाभिमतम कामपूरोस्मि हम नृणाम। हे प्रहलाद, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूं, तुम्हारी इच्छा पूरी करने के लिए मैं यहाँ पे तत्पर हूं, मैं उत्सुक हूं। तो तुम क्या वर मांगना चाहते हो, आप कृपया वो वर मांगो। तो किसी का कोई सवाल है इस श्लोक के आधार पर अभी तक? तो अभी जो भगवान बता रहे हैं इस तरह से कि हे प्रहलाद, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूं, तुम मांगो कुछ अभी। और भगवान, हम अगले श्लोक पे जाते हैं। भगवान क्या कहते हैं अभी अगले श्लोक में कि माम अप्रीणत आयुष्यमान दर्शनम दुर्लभम हि मे दृष्ट्वा माम न पुनर्जंतुम आत्मानं तप्तुम अर्हति। और वो कहते हैं कि प्रहलाद, तुम्हें ये मांगने की जरूरत नहीं है कि तुम्हारी मुक्ति हो जाए, तुम्हारा उद्धार हो जाए, तुम इस भौतिक जगत से निकलो, क्योंकि माम अप्रीणत आयुष्यमान, कि वास्तव में कि तुम आयुष्यमान। अब यहाँ पे भगवान उनको आशीर्वाद दे रहे हैं कि हे प्रहलाद, तुम लंबा जीवन जी, तुम आयुष्यमान रहो। माम अप्रीणत कि दर्शनम दुर्लभम ही में, कि इस भौतिक जगत में जो है मेरा दर्शन बड़ा ही दुर्लभ है, और अगर किसी को मेरा दर्शन मिलता है, दृष्ट्वा माम न पुनर्जंतुर, कि अगर मेरा मेरा दर्शन माम अप्रीणत, आप भले ही लंबा आयु प्राप्त करो, उससे मेरा मेरा दर्शन मिलना इतना आसान नहीं है, पर दर्शनम दुर्लभम ही में, अगर दर्शन आपको मिल जाता है, दृष्ट्वा माम न पुनर्जंतुर आत्मानाम तप्तुम अर्हति, अगर आपको मिल गया दर्शन इस तरह से, तो फिर पुनर्जंतुर, ऐसे जीव के लिए आत्मानाम तप्तुम अर्हति, उसका आत्मा तप्त नहीं होगा। अभी तप्त नहीं होगा, ऐसा क्या मतलब है कि यह महत्वपूर्ण इसमें है। भगवान कह रहे हैं कि मेरा दर्शन आसानी से नहीं मिलता है आपको, पर अगर दर्शन मिलता है तो आपका आत्मा कभी तप्त नहीं होगा। तो आत्मा तप्त कब और क्यों होता है? जो आत्मा जो है इस भौतिक जगत में दो चीजों से तप्त हो सकता है। साधारणतः हम कहते हैं कि कोई आग लग जाती है, हम किसी को आग लग जा, किसी चीज को आग लग जाती है तो हम कह रहे हैं तप्त हो रहा है। पर ये जो है कैसे है कि यहाँ पे हमारे इस एक शारीरिक आग के बारे में वर्णन नहीं हो रहा है, वह जो है कि inner fire that scorches, that hurts, that burns, कि जैसे कोई अंदर से आग लग जाती है। तो ये दो चीजों की आग होती है, एक है डिस्ट्रेस, दुख, एंड डिस्ट्रेसेस, दुखों का आग होता है, और दूसरा है वो हमारी वासनाओं का आग होता है, वासनाओं की आग होती है। और इस तरह से अरे ये इतना बुरा क्यों हुआ मेरे साथ, ये ऐसे क्यों हुआ, ऐसे क्यों हुआ। और ये एक प्रकार की आग होती है। जो दूसरी आग होती है, अरे मुझे ये क्यों नहीं मिला, उसको क्यों मिला, वो उसके साथ ऐसे क्यों हुआ, अच्छा मेरे साथ क्यों नहीं हुआ। ये एक दूसरे तरह की आग होती है। तो ये होता है कभी कभी हमारे हृदय में ईर्ष्या होती है। तो एक बार <clears throat> मैं एक भक्त से बात कर रहे थे, वो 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 बहुत दुख व्यक्त कर रहे थे कि अरे उसके, तो किसी भक्त से और भक्त से वो ईर्ष्या कर रहे थे। तो मैंने उनसे कहा कि आप तो इतने आप तो इतने प्रगति प्रगतिशील भक्त हो, आपको इतना अनुभव है, आपको इतना ज्ञान भी है, साक्षात्कार भी है, आप ऐसे दूसरे भक्त की ईर्ष्या क्यों कर रहे हो? तो बोले मैं, मैं ईर्ष्या नहीं कर रहा हूँ, मैं मैं केवल बहुत दुखी हूँ कि उनके साथ इतनी अच्छी चीजें हो रही है और मेरे साथ अच्छी चीजें नहीं हो रही है।
तो मैंने उनसे कहा कि यही तो ईर्ष्या की प्रतिभाषा है, परिभाषा है। परिभाषा क्या है ईर्ष्या की? जब हमें लगता है कि दूसरों के साथ बहुत अच्छी चीजें हो रही है और मेरे साथ नहीं हो रही है। तो अभी यहाँ पे कहने का भाव क्या है कि हम सब इस जगत में जल रहे हैं। आत्मानाम तप्तुम अर्हति, तप्तुम, हम सब इस, इस दुनिया में जल रहे हैं और ये जलन है, इसको हम कैसे मिटा सकते हैं? कभी हमको लगता है कि ठीक है, अगर मुझे ये बीमारी हुई है, ये बीमारी चली जाएगी तो ये जो जो आत्मा का तड़प है वो चला जाएगा। अभी ये को, कोविड की बीमारी सारे विश्व को ग्रस्त कर चुकी है। भारत में एक बहुत ही भीषण मात्रा में अभी तक भी है ये, मायापुर में भी काफी समय से थी। तो अभी हमें लगेगा कि यही चला जाएगा तो कितना अच्छा हो जाएगा। हाँ, चला जाएगा तो एक तरह से अच्छा हो जाएगा, पर वास्तव में यह आग चला जाएगी, कोई और आग आ जाएगी। तो जरूर हम चाहते हैं कि ये जो पीड़ा है कम हो जाए, पर हमें समझना है कि वास्तव में इस जगत में एक पीड़ा आएगी, दूसरी पीड़ा जाए, जाए, एक जाएगी दूसरी आएगी। तो जो है कि हम जानते हैं जो प्रसिद्ध श्लोक, ये तप्तम जो है वो गोपी गीत में भी आता है। तव कथामृतम तप्त जीवनम कविभिरीडितम कल्मषापहम श्रवण मंगलम श्रीमदाततम भुवि गृह्णन्ति ये भूरिदा जनः। तो गोपी गीत में कहा क्या बताया गया है, बहुत सुंदर यहाँ पे एक ये उपमा दी गई है कि साधारणतया अगर आग होती है, we extinguish fire by water. अभी जब आग होती है तो पानी, अगर हमें पानी मिलता है तो बड़ी राहत मिल जाती है। अगर आग हमारे शरीर पे लगी हो, शरीर जल रहा हो, तो जरूर हमें पानी चाहिए जिससे कि आग बुझा दे। पर आग भले ही हमारे आग जैसी गर्मी हमारे सारे आजू बाजू में हो, तो पानी हमको पीने को भी मिल जाए तो उससे भी राहत मिल जाती है। पर वो यहाँ पे कह रहे हैं कि ये जो आग है, भक्ति में क्या होता है, भक्ति एक्सटिंग्विशेस फायर बाय नेक्टर। न केवल यहाँ पे हम पानी से अग्नि को बुझा रहे हैं, पर वो अमृत से अग्नि को बुझा रहे हैं। ये क्या अमृत है? अमृत है Krishna कथा का अमृत है ये, तव कथामृतम। और वास्तव में ये कथा का ही अमृत नहीं है। कई बार हम कथा सुनते हैं और कथा हमको कभी लगती है कि अमृतमय कथा नहीं है, ये क्या हो रहा है? तो क्यों हो रहा है वैसे? क्योंकि क्या है, तभी हमारा हृदय जो है वह अगर उचित चेतना में नहीं है तो वो कथा के द्वारा भगवान हमारे हृदय में व्यक्त नहीं हो रहे हैं। तो जो अमृत क्या है, ये केवल वचन नहीं है। वो वचनों के द्वारा जब भगवान प्रकटीकरण होता है तो वे अमृत है। By nectar of Krishna's presence manifested through his words, कि उनके Krishna कथा के द्वारा जब भगवान प्रकट होते हैं तो उससे जो है हमें ये अग्नि से राहत मिलती है। तो भगवान हमें बता रहे हैं कि हे प्रहलाद, मैं जानता हूं कि तुमने अपने जीवन में बहुत कष्ट सहन किए हैं और ये जो जो जलते हैं, ये जो आत्मानाम तप्तुम, जो जलते हैं, वह जलन अभी उसका अंत हो गया है। क्यों अंत हो गया है? क्योंकि तुम्हें मेरा दर्शन मिल गया है। माम अप्रीण, इतना आसान नहीं है, दर्शनम दुर्लभम में, मेरा दर्शन मिलना आसान नहीं है, पर तुम्हें ये दर्शन मिल गया है। और क्योंकि ये दर्शन मिल गया है तुम्हें, इसीलिए अभी जो आत्मा नाम तब तुम तुम्हारे जीवन में जो यातनाएं थी, जो क्या यातनाएं थी प्रहलाद के, कि वास्तव में उनके ही पिता उनका वध करने का प्रयास कर रहे थे। तो अभी शास्त्रों में जो है बताया गया है कि अलग-अलग प्रकार के दुख होते हैं। हम्म, और हम देखते हैं द फायर ऑफ डिस्ट्रेस. अगर हम दुख के बारे में देखते हैं तो अलग-अलग प्रकार के दुख हो सकते हैं। एक है कि the fire of extreme of heat, of hot weather, बहुत ही गर्मी होती है, कोई रेगिस्तान में है तो उससे दुख होता है। यह क्या है, एक तरह से हम कह सकते हैं आधि दैविक दुख है ये। हम्म, पर उसके साथ क्या होता है, अंदर से दुख हो सकता है कि हमें फायर ऑफ अनफुलफिल्ड डिजायर, कि हमारे जो काम वासना होती है, भगवान कहते हैं इसको कामानलम, प्रहलाद भी कहते हैं कामानलम। यह क्या है, आध्यात्मिक क्लेश है। पर सबसे जो हमें एक तरह से देखेंगे, सबसे जो बड़ी वेदना होती है कि हमारे आजू-बाजू के लोग होते हैं, वह अगर हमारे साथ विश्वासघात करते हैं, अलग-अलग के दुख होते हैं, पर जो विश्वासघात का दुख होता है, बिट्रेयल का दुख होता है, वह क्या है, वह एक आदि भौतिक दुख है और यह सहन करना बड़ा मुश्किल होता है। हमारा किसी से घनिष्ठ संबंध है, हम किसी पर विश्वास करते हैं और फिर हमने ऐसे विश्वास किया है उसके बिल्कुल विपरीत जाते हैं वो। मतलब क्या है कि हम उनसे कोई बड़ी ही हमारे जीवन के बारे में बहुत ही आ, एक गुह्य बात बताते हैं, उनसे कहते हैं हमारे हृदय के बोझ को हम हल्का कर रहे हैं, पर अगले दिन क्या होता है, वे उसको फेसबुक पे डाल देते हैं, वे सारी दुनिया को उसके बारे में बताने लग जाते हैं। कहते अरे मैं तुमको बताया था किसी को बताओ मत आप, कि बताओ मत बताया था, पर क्या होता है वो सारी दुनिया को बता देते हैं। कभी कभी लोग कहते हैं कि क्या आप इस बात को गुह्य रख सकते हो, can you keep a secret? जब इस तरह से वो पूछ रहे हैं, मतलब क्या बता रहे हैं वो वो न केवल पूछ रहे हैं कि क्या आप एक इसको गुह्य रख सकते हो, वो दर्शा रहे हैं कि वे स्वयं उसको गुह्य रख नहीं पा रहे हैं, इसीलिए वो बता रहे हैं। जब वो बोल रहे हैं can you keep a secret, मतलब क्या करे, actually I can't keep a secret, so I tell it to you but you keep a secret. मैं नहीं कर पा रहा हूं ये, पर आप ये करो। ऐसे नहीं होता है वो। तो इस तरह से एक तरह से एक तरह से केवल किसी का गुह्य बात बता देना ये ये एक बिट्रेयल है, ये एक विश्वासघात है। पर उससे बड़ा विश्वासघात क्या है कि कोई व्यक्ति हमारा संरक्षण करने वाला है, है और वही व्यक्ति हम पे आक्रमण करता है, तो वह सहन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो एक तरह से जो पिता है वह एक स्वाभाविक संरक्षण करता है अपने पुत्र के, और वह पिता ही, उन्होंने क्या किया है, वह पिता ने ही कई बार अपने पुत्र का वध करने का प्रयास किया है और Prahlāda ने ये सब सहन किया है। वास्तव में इस प्रकार का अगर इस प्रकार की यातना किसी पे होती है तो वो व्यक्ति को सहन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। आजकल के आजकल के समाज में खास करके जैसे पाश्चात्यकरण और हो रहा है, तो क्या होता है कि आजकल के परिवार साथ में नहीं रहते हैं और परिवारों में बहुत झगड़ा होता है, कभी-कभी परिवार टूट जाता है डिवोर्स आदि के कारण। और जो छोटे बच्चे होते हैं उनका जो जीवन होता है बहुत पीड़ाओं से भरा होता है। और ऐसे जी ऐसे जो बच्चे होते हैं वो बड़े भी हो जाते हैं तो उनको बचपन में जो भी उन्होंने देखा है, सुना है, घर में झगड़े हुए हैं, घर में जैसे विस्फोट हो गया है, तो वह देख के वो बहुत पीड़ित हो जाते हैं। वो वास्तव में उनके उनका एक भावनात्मक स्तर पे जीवन भर चोट रहती है।
पर प्रहलाद के साथ ऐसे कुछ भी नहीं हुआ है। उनके घर में ही उनके पिता ही उनका वध करने का प्रयास किया है, पर प्रहलाद बिल्कुल उससे प्रभावित नहीं हुए। क्यों? क्योंकि भगवान की उन पे कृपा थी। और भगवान कह रहे हैं कि अभी तुम्हें मेरा दर्शन मिल गया है तो आत्मानाम तब तुम अर्हति न, अभी तुम्हारे जीवन में कोई भी तप्त, कोई भी जलन नहीं रहेगी, क्योंकि मैं तुम्हारा, तुम्हारे जीवन में प्रकट हो। हमेशा प्रकट थे प्रहलाद के हृदय में, पर भी प्रहलाद के आंखों के सामने भी वे प्रकट हो गए हैं। तो ये दूसरा श्लोक था। एक और श्लोक हम चर्चा करेंगे इसके बाद में, पर इसके बारे में कोई सवाल है किसी को? यहाँ पे भगवान तीन श्लोक बोलते हैं प्रहलाद को, और अगले अध्याय में कुछ श्लोक बोलेंगे, पर अभी हम तीसरे श्लोक पे जाएंगे। अभी तक किसी को एनी क्वेश्चंस और कमेंट्स?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
अ, प्रभु जी मेरा एक क्वेश्चन है। अ, जैसे कि आपने बताया अ, जो हमारा अ, कई तरह का दुख होता है, इन दुखों में एक अ, एक है कि आध्यात्मिक दुख। इन दुखों में क्या होता है, जो हमारा डिजायर होता है, जो हमारा काम वासना होता है, जो जब वो फुलफिल नहीं होता तो उसको कहते हैं आध्यात्मिक आध्यात्मिक दुख। तो इसको आध्यात्मिक दुख क्यों कहते हैं?
अच्छा, तो जब हमारी इच्छाएं पूरी नहीं होती हैं, काम पूरी नहीं होती है, तो उसको आध्यात्मिक दुख क्यों कहते हैं? क्योंकि वो हमारे आ, हमारे मन में जो है वह अधिकांश रूप में प्रकट होता है। एक तरह से हम कह सकते हैं कि बाह्य जगत में जो मुझे चाहिए था वो नहीं मिला है, इसलिए मुझे दुख हो रहा है वो। पर शायद वो कई लोग हो गए जिनको वो चीज नहीं मिली है, पर उनको इतना दुख नहीं होता है।
हम्म।
अभी मान लीजिए अभी नरसिंह चतुर्दशी है आज, तो हम उपवास करते हैं दिन भर, फिर शाम को फीस्ट होता है, और बड़ा फीस्ट जब होता है तो शायद हमने सुना है कि आज कोई स्पेशल आइटम है, क्या आज के फीस्ट में मालपुआ है, और हम जाते हैं वहां पे और फीस्ट में हम प्रसाद ले रहे हैं और देखते हैं कि वहां पे मालपुआ है ही नहीं, तो हमको थोड़ा दुख होने लगता है।
अच्छा।
तो अभी क्या है कि मालपुआ नहीं है, किसी के लिए नहीं है, ऐसा नहीं कि हमारे लिए, किसी के लिए नहीं है, पर दूसरों को क्या वो दुख हो रहा है?
हम्म।
शायद उनके मन में वो इच्छा थी ही नहीं। तो जो दुख होता है वो केवल बाह्य रूप से वो चीज नहीं नहीं है इसलिए नहीं होता है, वो अंदर से वो मुझ में वो इच्छा थी और वो इच्छा तीव्र थी, जितनी वो तीव्र इच्छा है उतने उतना मुझे वो चीज ना मिलने पे दुख होता है।
जी।
तो इसलिए कि जो इच्छा होती है, जो वासना जो होती है, उसको कई बार एक अग्नि के रूप में बताया गया है।
दुष्पूरेण आनलेन च। तो जब हमको हमारे हमारे अंदर वो अग्नि जल रही है, मुझे चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, और जब हमें बाहर से कोई चीज मिल जाती है वो अग्नि कुछ समय के लिए थम जाती है, पर जब नहीं मिलती है तो फिर वो अग्नि बहुत ही असह्य हो जाती है उस समय के लिए। तो ये आध्यात्मिक इसको क्लेश क्यों कहते हैं? क्योंकि आधी आत्मा मतलब हमारे शरीर और मन से जो आती है उस क्लेश को आध्यात्मिक कहते हैं। तो हम <coughs> क्योंकि हमारे मन में ये इच्छा है, मन में जल रही है इच्छा, इसलिए उसको आध्यात्मिक कहते हैं।
Okay.
Okay,
Okay Prabhu ji, thank you so much.
thank you, nice question. कोई और सवाल है किसी का? ठीक है, तो अभी हम आखिरी श्लोक पे जाते हैं, आज जो हम चर्चा कर रहे हैं उसके लिए। तीसरा श्लोक है सातवें स्कंद के नौवें अध्याय का चौवनवा श्लोक। प्रीणन्ति अथ मां धीरा सर्वभावेन साधवः श्रेयस्कामा महाभाग सर्वासाम आशिषां पतिम। प्रीणन्ति अथ मां धीरः, वो कहते हैं प्रीणन्ति, अगर कोई मुझे प्रसन्न करने का प्रयास करता है, अथ इस तरह से धीरः, तो अभी हम देखते हैं कि हर श्लोक में भगवान जो है अपने भक्त का गुणगान कर रहे हैं। पहले श्लोक में उन्होंने बताया था कि कैसे आप, आप भद्र हो, आप बड़े ही मधुर स्वभाव के हो, आप असुरोत्तम हो, आप असुरों में श्रेष्ठ हो। पिछले श्लोक में उन्होंने बताया था किस तरह से साधव, यहाँ पे भी साधव, यहाँ पे साधव बता रहे हैं। तो हर श्लोक में वे भगवान उनका गुणगान कर रहे हैं। तो यहाँ पे बता रहे हैं धीर, कि जो धीर होते हैं, जैसे आप जैसे होते हैं, वो क्या करते हैं, सर्वभावेन साधवः, वो साधु, साधु प्रवृत्ति के लोग होते हैं जो, जो अच्छे व्यवहार करते हैं और हर प्रकार से वो हमें प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं। श्रेयस कामा महाभाग, क्यों करते हैं? वो जानते हैं कि काम, अभी काम बुरा नहीं है, इच्छा बुरी नहीं है, पर किस प्रकार की इच्छा बुरी नहीं है? श्रेयस काम, कि जो हमारा परम कल्याण जो है उसकी इच्छा करना बुरा नहीं है, वो अच्छा है। वास्तव में जो ऐसे करते हैं महाभाग, जो तुम्हारे जैसे बड़े भाग्यवान हैं, सर्वासाम आशिषाम पतिम, उनकी इच्छाओं का मैं हमेशा पूर्ति करता हूँ। आशिषाम पतिम, कि हे प्रहलाद, कि आप बड़े भाग्यवान हो, आप बड़े महाभाग हो, जो आपने जैसे मुझे प्रसन्न किया है उस तरह से अगर कोई मुझे प्रसन्न करने का प्रयास करता है तो मैं उनके आशीषों, उनकी इच्छाओं को सदा पूरी करता हूँ। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं भगवान, न केवल एक तरह से प्रहलाद को आश्वासन दे रहे हैं, पर प्रहलाद का उदाहरण लेके वो सबको आश्वासन दे रहे हैं। हम सबको यहाँ पे आश्वासन दे रहे हैं कि कि प्रहलाद जो है वो हम सबके लिए भी एक आदर्श है कि किस तरह से हमें भक्ति करनी चाहिए, किस तरह से हम भी भगवान को प्रसन्न कर सकते हैं। तो जैसे मैं बताया था कि कि जो जो भगवान की लीला है यह केवल एक ऐतिहासिक लीला नहीं है कि जो बहुत पहले हो चुकी है, पर वो एक ऐसी लीला है जो अभी भी हमारे हृदय में हो सकती है। और आज जो नरसिंह चतुर्दशी है, आज के दिन हम सब भी प्रार्थना कर सकते हैं कि भगवान हम सबके हृदय में प्रकट हो जाए, कि कि भगवान may the Lord manifest in our heart. उनका जो आविर्भाव है न केवल वो मंदिर में जब जब उनके दर्शनार्थ उनकी आरती होते उस समय होता है, पर हमारे हृदय में भी होना चाहिए। और भगवान कहते कि होगा ऐसे जरूर कि अगर जैसे प्रहलाद ने भक्ति की है वैसे हम भी भक्ति करेंगे। तो यहाँ बताया गया श्रेय कामा, श्रेयस कामा। श्रेयस कामा मतलब क्या कि फार साइटेड डिजायर, जो इच्छा है जो दूरंदेशी के साथ इच्छा की गई है। तो हम सब में अलग-अलग प्रकार की इच्छाएं होती है, और भक्ति जो है, भक्ति और दूसरे मार्ग है, इनमें एक महत्वपूर्ण फर्क होता है कि दूसरे मार्गों में ज्ञान मार्ग है, योग मार्ग में उसे बताया गया था आशा ही परमम दुखम निराशा परमम सुखम। क्या आशा ही दुखों का कारण है? आप सब आशाओं को छोड़ दो, सब इच्छाओं को छोड़ दो। हम्म? अभी ये इच्छाओं को छोड़ना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि इच्छा जो है एक तरह से स्वाभाविक है हम सबके जीवन में। तो इच्छाओं को छोड़ना मुश्किल है, पर हम क्या कर सकते हैं, हम हमारे इच्छाओं को शुद्ध कर सकते हैं। Not rejecting desire but redirecting desire. Redirecting, rejecting मतलब ना कहना, पर रीडायरेक्टिंग मतलब क्या, एक दूसरी दिशा में हम इच्छा, हम हमारे इच्छाओं को केंद्रित करते हैं कि हमारी इच्छा है मैं भगवान का स्मरण कैसे करूं, मैं भगवान की सेवा कैसे करूं, क्योंकि भगवान ही हमारे परम कल्याण देने वाले हैं। वह भगवान जो है वो कैसे है कि Krishna's ग्रेटेस्ट ब्लेसिंग, भगवान का सबसे बड़ा आशीर्वाद क्या है? Is Krishna himself. भगवान जो है वो स्वयं ही उनके सबसे बड़े आशीर्वाद है कि भगवान हमें धन दे सकते हैं, हमें सेहत दे सकते हैं, हमें परिवार दे सकते हैं, बहुत कुछ चीजें हमें भगवान दे सकते हैं, पर जो भी चीजें भगवान दे सकते हैं उनमें सर्वश्रेष्ठ जो है वह स्वयं भगवान है। अगर भगवान अगर हमारे हृदय में प्रकट हो जाते हैं, भगवान हमारे हृदय में अपना जो सर्व, अपना जो सर्वाकर्षक रूप, सर्व आकर्षक जो गुण की स्मृति जो है वो जागृत कराते हैं, तो उससे हम भगवान की ओर आकर्षित हो जाएंगे और सब कुछ भूल जाएंगे। और वह जो है वह इच्छा जागृत करना, वही वास्तव में हमारे लिए सबसे बड़ा कल्याण का कारण है। तो आवर तो क्या है कि हमारे सब सब हमारे जीवन में अलग-अलग स्तर पे कल्याण हो सकता है, पर हमें अगर, आ, अगर कुछ मांगना है, अभी ये अगले अध्याय में आता है, पर what is the best blessing to seek, कि हम क्या मांगे भगवान से। कि कोई व्यक्ति है वो मांगे कि, कि मेरी ये इच्छा पूरी करो भगवान, मेरी वो इच्छा पूरी करो। कोई व्यक्ति कहते हैं कि नहीं, मुझे सारी इच्छाओं से मुक्त कर दो, पर not desire nor desirelessness, but desire for nothing less than the supremely desirable Lord of our heart. कि हम क्या मांगे? हे भगवान मेरी ये इच्छा पूरी करो, नहीं ये इच्छाओं से आप मुझे मुक्त कर दो, इस प्रकार की इच्छा मुझे तड़पा रही है। तो हम इच्छाओं की पूर्ति नहीं मांगते हैं, इच्छाओं से मुक्ति नहीं मांगते हैं। हम क्या मांगते हैं भगवान से? कि भगवान आप ही मेरी इच्छा बन जाओ, मेरे हृदय में आपके अलावा कोई भी इच्छा न रहे। वास्तव में Bhagavad-Gita के बारहवें अध्याय के नौवें श्लोक में भगवान बताते हैं कि जब हम भक्ति की विधि का पालन कर रहे हैं, उससे क्या मिलता है हमें? अगर अच्छी तरह से हम जप कर रहे हैं, अच्छी तरह से श्रवण कर रहे हैं, अच्छी तरह से भगवान का दर्शन कर रहे हैं, तो उससे क्या मिलेगा हमको? क्या मिलेगा? तो हमको लगा कि अच्छा मुझे ये, ये मेरे ये कामना पूरी हो जाएगी, ये हो जाएगा, ये आशीर्वाद मिल जाएगा, अलग अलग चीजें मिल सकती है। कभी कभी लगता है कि जब मैं दर्शन करता है तो मुझे बड़ा आनंद होता है, वो मिलना चाहिए मुझे, वो भी मिल सकता है। पर सबसे महत्वपूर्ण अगर भक्ति की विधि से हमें जो भेंट मिलती है क्या है? तो कि माम इच्छा तुम धनंजय, कि हे अर्जुन आपको मेरी इच्छा मिल जाए। मेरी इच्छा मतलब भगवान के प्रति हमारी इच्छा अगर बढ़ गई तो वही हमारे जीवन का परम कल्याण है। मैं एक उदाहरण के साथ अंत करूंगा अभी, और फिर सवाल होगा हम दे सकते हैं कि मान लीजिए कोई व्यक्ति बड़े रेगिस्तान में है, और उनके पास कोई गाड़ी है, पर वो गाड़ी वो गाड़ी के ऊपर रेगिस्तान में है, पर क्या है, वो गाड़ी में अभी जो ईंधन है, फ्यूल है, जो पेट्रोल है, खत्म हो गया है। हाँ, <clears throat> with fuel, with no fuel in vehicle. तो उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? वो उनको चाहे पानी चाहिए, मुझे राहत चाहिए गर्मी से, पर वास्तव में पानी भी मिल गया तो पानी पिएंगे, पर बाद में पानी खत्म हो जाएगा उसके बाद में, और उनको धूप से राहत मिल गई, पर कब तक राहत रहेगी? रेगिस्तान ही, धूप तो आ जाएगी वापस। पर अगर उनको उस समय उनके गाड़ी के लिए फ्यूल मिल जाएगा, अगर उनको पेट्रोल डीजल मिल जाएगा तो क्या होगा, वो अपनी गाड़ी को रेगिस्तान से बाहर ले जा सकते हैं। तो दूसरी तरह फ्यूल फॉर our life, हमारे जीवन के लिए जो ईंधन है वो क्या है, is our desire for Krishna. तो अगर ये भगवान के प्रति हमें इच्छा मिल जाएगी, हमारे भगवान के प्रति हमारी इच्छा अगर सशक्त हो जाएगी, तो उसी से हमारा परम कल्याण हो जाएगा। श्रेयस्कर इसी में है। तो प्रहलाद के हृदय में भगवान के प्रति इतनी ज्वलंत इच्छा थी, तो न केवल किसी किसी भय से वो प्रभावित हुए जब हिरण्यकशिपु उनका वध करने का प्रयास कर रहे थे, न किसी प्रलोभन से वो प्रभावित हुए जब हिरण्यकशिपु कहते कि तुम तो मेरे राजकुमार हो, तुम अगले राजा बन जाओगे, तुम केवल मेरी आराधना करो, मेरे सामने प्रणाम करो, किसी से भी प्रभावित नहीं हुए और अपनी भक्ति में एकाग्र रहे। और अभी उसका फल उन्हें मिल रहा है कि भगवान उनके सामने आ गए हैं और भगवान उनको इतने प्रसन्न हो गए कि तुम जो आशीर्वाद चाहिए तुम्हें मांगो और तुम्हें मैं दे दूंगा। तो इस तरह से भगवान अपना हृदय प्रकट कर रहे हैं यहाँ पे। तो इन तीन श्लोकों में आज हमने चर्चा की किस तरह से भगवान नरसिंहदेव प्रहलाद से प्रसन्न हो गए, और हमारे हृदय की ऐसे आकांक्षा है कि किसी दिन भगवान भी हमें हमारे साथ इसी तरह से प्रसन्न हो जाए। तो सबसे पहले श्लोक में भगवान कहते हैं कि हे प्रहलाद, तुम्हारा कल्याण हो, प्रहलाद भद्र भद्रम ते। और उस संबंध में बताते हैं कि प्रहलाद, अगर आप आपने जिस तरह से भक्ति की है, काम पूरोस्म्यहम, जो भी चाहिए मैं आपको दे दूंगा। तो किसी व्यक्ति की शक्ति अगर हमें समझनी है तो किस तरह से हम समझते हैं? एक है कि किस तरह से कितना उनके शारीरिक स्तर पे बलवान है वो, दूसरा है किसी बलवान व्यक्ति क्रोध, किसी क्रूर व्यक्ति के सामना किस तरह से कर सकते हैं वो, किसी क्रोधित व्यक्ति का सामना कैसे कर सकते हैं वो, किसी क्रोधित व्यक्ति का हृदय को कैसे परिवर्तित करके शांत कर सकते हैं। तो प्रहलाद छोटे पांच साल के बालक है, उनकी शक्ति इस तरह से है कि वो हिरण्यकश्यप के सामने खड़े रहे, प्रहलाद नरसिंहदेव के सामने खड़े रहे, नरसिंहदेव के भाव को पूर्णतया परिवर्तित कर दिया है उन्होंने।
और क्या हुआ है कि भगवान उनसे इतने प्रसन्न हो गए हैं कि वो उनको कहते हैं सुरोत्तम, कि या तो वो असुरोत्तम शब्द हो सकता है कि आप असुर में श्रेष्ठ हो, वो तो सही ही है, पर कि ये यहाँ पे इतने सारे सुर है उनमें भी आप श्रेष्ठ हो, वो सब उनमें इतनी भक्ति नहीं है सारे देवताओं में जितनी आप में है हो प्रहलाद। पहला श्लोक का। दूसरा श्लोक में हम चर्चा किस तरह से कि ये इस भौतिक जगत में आत्मानाम तप्तुम, सब लोग के आत्मा तप्त है, या तो दुखों से तप्त है या फिर वासनाओं से तप्त है। पर हे प्रहलाद, तुमने जिस तरह से भक्ति की है उसके कारण तुम सारी वासनाओं से मुक्त हो गए हो। और मैं याचना, मैं अगर कोई आपके जैसी भक्ति करता है तो वो भी सारे दुखों से मुक्त हो जाएगा। तो हम, आ, हम सब जल रहे हैं अलग अलग तरह से। ये जलन जो है, हम यहाँ जलता है तो पानी डालते हैं, पर ये भगवान जो है क्या है, वह न केवल पानी है, वो अमृत के रूप में है। Krishna कथामृतम जो है। पर ये अमृत कब आता है हमारे, हमारे जीवन में हमें अनुभव होता है जब न केवल हम कथा सुनते हैं पर भक्ति भाव से सुनते हैं, जिससे कि उस कथा के द्वारा भगवान स्वयं प्रकट होते हैं और हमारा उद्धार करते हैं। और फिर आखिरी जो श्लोक था उसमें चर्चा की हमने, हम्म, हमने देखा किस तरह से यहाँ पे भगवान कह रहे हैं कि न केवल प्रहलाद तुम्हारा कल्याण होगा, पर तुम्हारे तरह से कोई भक्ति करेगा, सर्व का, अपने हृदय के सर्वभावेन साधव, अपने भावनाओं के साथ, तो उनका भी मैं कल्याण करूंगा, उनका भी मैं उद्धार करूंगा। तो हम प्रहलाद महाराज और नरसिंहदेव की इस आदान प्रदान का स्मरण करके हम उन प्रहलाद महाराज से नरसिंहदेव से प्रार्थना कर सकते हैं कि हे प्रभु, किसी दिन वो भी हमारे हृदय में प्रकट हो जाए और जो श्रेयस काम, जो सर्वोत्तम इच्छा है, क्या है कि वो भगवान के प्रति जो इच्छा है हमारे जीवन में, हमारे हृदय में, वे जागृत करे। और वो इच्छा अगर होगी तो वो इच्छा हमारे जीवन, हम एक भौतिक जगत के रेगिस्तान में फंसे हुए हैं, वो इच्छा हमें इस रेगिस्तान से पर, पार लेकर भगवत धाम तक ले जा सकती है। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा। श्री नरसिंहदेव भगवान की जय। नरसिंह चतुर्दशी महामहोत्सव की जय। प्रहलाद महाराज की,
জয়।
श्रील प्रभुपाद की जय।
তো
श्री मायापुर भक्त वृंद की जय।
তো
जय।
जय गौर प्रेमानंदे।
हरे हरि बोल।
মধ্যে যাদের কোনো প্রশ্ন আছে আপনারা আপনি করুন আর সকালে মিউট করে রাখুন।
धन्यवाद।
শুধুমাত্র যাদের প্রশ্ন আছে আপনাদের প্রশ্ন আপনারা বল- আ- আ- ওর কাছে জিজ্ঞাসা করতে পারেন, তো উত্তর দেবেন। কারো কোনো প্রশ্ন আছে?
हरे Krishna
Krishna, हरे Krishna प्रभु जी
Krishna.
हरे Krishna ना।
प्रणाम। प्रभु जी मेरा एक क्वेश्चन है, जैसा कि पहले श्लोक में हमने देखे कि Prahlāda महाराज के कितने सारे सुंदर सुंदर गुण हैं। इनमें से एक गुण है कि हमारे सामने जब कोई मतलब कोई व्यक्ति क्रोध होता है, क्रोध में भरे होते हैं, लेकिन वो क्रूर नहीं होते, तो हमारे जो हम सब के सामने जब ऐसा सिचुएशन में आए तो Prahlāda महाराज क्या करते हैं, उनको शांत कर सकते हैं, उन, उनमें इतना सुंदर क्वालिटी है। तो हम कैसे ये गुण हमारे अंदर समाहित कर सकते हैं, हम कैसे ये गुण तैयार कर सकते हैं हमारे अंदर?
हम्म। अगर भाई Prahlāda महाराज कि वो किसी क्रोधित व्यक्ति को भी शांत कर सकते हैं, तो हम किस तरह से वो भी कर सकते हैं। एक्चुअली इसमें कई चीजें हैं कि साधारणतया जब भी कोई व्यक्ति को, अब, अभी मैंने कुछ दिन पहले एंगर मैनेजमेंट पे सेमिनार दिया था कि क्रोध को कैसे हम मैनेज कर सकते हैं। तो साधारणतया जब क्रोध होता है तो कोई व्यक्ति अगर क्रोधित हो रहा है तो अभी हम दे-, वो, हमें ये देखना है कि न केवल ये किस तरह से मुझसे बात कर रहा है, इतना क्रोध में है, ये है कि आ, पहली चीज है कि पॉज। पॉज मतलब जब भी कोई हम पे क्रोध होता है तो हमारा पह-, हमारी प्रतिक्रिया क्या होती है, तुम मुझ पे चिल्लाओगे, मैं तुम पे चिल्लाऊंगा। अगर हमें लगता है कि मैं उनका सामना कर सकता हूँ, अगर नहीं लगता है तो हमें लगता है मैं यहाँ से भाग जाऊंगा कि क्या है कि नहीं ये तो इतने क्रोध में है, क्या करूं मैं यहाँ पे। तो इंग्लिश में कहते हैं फाइट, फ्लाइट और फ्रीज, कि हम, मैं तुम पे चिल्लाऊंगा, मैं यहाँ से भाग जाऊंगा, या मेरे को बिल्कुल भयभीत होकर मेरा मुंह बंद हो जाएगा, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। तो ये कुछ भी करने के लिए पॉज। पहले क्या है, जो भी प्रतिक्रिया मन में आ रही है, नहीं, पहले रुक जाओ, रुक जाओ। तो मन में ही हम हरे Krishna बोल सकते हैं, कुछ लोग बोल सकते हैं, कुछ सबसे पहले शांत हो जाओ और फिर पॉज। फिर दूसरा है थिंक। थिंक मतलब न केवल वो क्या, वो किस तरह से बोल रहे हैं, कैसे हाव भाव है उनके चेहरे पे क्या है वो देखो, पर वास्तव में क्रोध क्यों आ रहा है। तो साधारणतया क्रोध के तीन कारण होते हैं। तो क्रोध जब आता है उसका कारण होता है पेन, फ्रस्ट्रेशन और फियर। कि जब कोई व्यक्ति क्रोध में आता है तो क्यों क्रोध में आता है? या तो वो स्वयं दुखी है, या तो स्वयं वो, वो भयभीत हो चुके हैं, या वह किसी तरह से हताश हो गए हैं, कुछ प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं और नहीं मिल रहा है वो।
तो जब हम समझते हैं कि ये क्रोध में क्यों आए हैं, तो अगर कभी मान लीजिए कोई छोटा, कोई छोटी सी बिल्ली होती है, अभी मानव एक तरह से बिल्ली से काफी बड़े होते हैं, पर अगर कोई माँ बिल्ली है, माँ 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 बिल्ली है, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, और उसके सामने अगर वो कोई बड़ा व्यक्ति आते हुए देखता है तो पहले वो बिल्ली दूर जाने का प्रयास करेगी, पर अगर देखेगा कहीं दूर पीछे जा, यहाँ पे पीछे दीवार है, कहीं जा नहीं सकते, तो फिर बिल्ली क्या होगी, वो अपने दांत दिखाएगी, अपने पंजे दिखाएगी और क्रोध दिखाएगी। वास्तव में क्रोधित नहीं है, वो भयभीत है। तो थ्री रीजंस, फियर, फ्रस्ट्रेशन और पेन। मान लीजिए कोई हथौड़ा मार रहा है और कोई किला मार रहा है और किला वो हथौड़े में, वो हथौड़ा किले पे रखने पे उनके अंगूठे पे लग जाता है, तो आ, वो चिल्लाएंगे, और जब दर्द होगा कोई कोई और उनके सामने आ जाएगा तो उनके उन पे चिल्ला देंगे। शायद कभी कभी क्या होता है, वो क्रोध हम पे कर रहे हैं पर हमारे बारे में है ही नहीं वो क्रोध। वो क्या, वो शायद उनको वहां पे उनको लग गया है और हम उनको पूछते हैं क्या ये कैसे करना है, ये परेशान क्यों कर रहे हो तुम, तो वो हमारे, मैंने क्या किया यहाँ पे, वास्तव में शायद हमने कुछ किया भी नहीं है, वो किसी और चीज के कारण वो वो एक तरह से दर्द में है और वो दर्द के कारण हम पे निकाल रहे हैं।
जी।
तो थोड़ा हमें विचार करना है और यह आसान नहीं है, पर जब वो बोल रहे हैं, वो क्या बोल रहे हैं, उसे don't just listen to the words, listen to the feelings. उनकी भावनाओं को समझने का प्रयास करो। अगर अगर ये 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 अगर हम चीज करते हैं ना, तो पहला पॉज, पॉज मतलब जो तुरंत करने की इच्छा होती है, तुमने मुझे ऐसा ऐसे शब्द बोले मेरे प्रति, कैसे तुम ऐसे बोल सकते हो, और तुम ऐसे बोल सकते हो तो मैं भी ऐसे बोल सकता हूँ। वो पॉज और फिर थिंक। थिंक मतलब क्या, क्या विचार करो समझने के लिए ऐसे क्रोध में क्यों आए हैं। और फिर उसके बाद में क्या है, प्रे, प्रार्थना करो मन ही मन। ददामि बुद्धि योगम, तब भगवान बताते हैं कि मैं आपको बुद्धि दूंगा। और उसके बाद में चौथी चीज है कि जब भी बोलना है, स्पीक सॉफ्टली। ये जैसे अभी हम जानते हैं, अभी ये कोरोना बीमारी है, क्या है वो, इन्फेक्शियस है। इन्फेक्शियस मतलब क्या कि मैं अगर आपके करीब आ जाऊंगा तो वो अगर आपको है तो मुझे आ सकती है, आपसे मुझ में है तो आपको आ सकती है। तो ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पे जाती है। तो वैसे क्या है, anger is also an infectious disease. क्रोध जो है यह एक ऐसी भावना है, वह एक ऐसी बीमारी है जो फैलती है। और मतलब अगर आप क्रोध में हो तो आपका क्रोध देखकर मुझ में क्रोध आता है, भले ही मैं व्यक्त करूं या व्यक्त ना करूं, मुझ में भी क्रोध आता है, तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो मुझे। पर अगर मैं वो बोल देता हूं, मैं क्रोध में आके कुछ बोलता हूं तो क्या होता है, आपका क्रोध और बढ़ जाता है। तो अगर किसी को कोरोना हो गया तो हमें क्या करना है, हमें उसको भी रोकना है, बंद करना है, उसको और फैलाना नहीं है। तो ये आसान नहीं है, पर ये कर सकते हैं कि कुछ भी हो जाए, I will not raise my voice. Gently बात करो। भगवान कहते हैं Bhagavad-Gītā में, अनुद्वेग करम वाक्यम सत्यम प्रियहितम चेत। वैसे नहीं बोल रहे कि दूसरों को मस्का लगाओ, झूठ बोलो, दूसरों को शांत करने के लिए, पर शांति से बात करो, अनुद्वेग, इस तरह से मत बात करो जिससे कि दूसरों उत्तेजित हो जाएगी। तो ये जो श्लोक है, किसी का क्रोध को सांत्वना करनी है तो Bhagavad-Gītā के सत्रहवें अध्याय का जो पंद्रहवां श्लोक है उसमें कई अच्छे मार्गदर्शन दिए। और क्या है, मधुरता से, जेंटली, सॉफ्टली बोलो। अगर ये, ये अगर हम चार चीजें करेंगे तो काफी परिस्थितियों में जो क्रोध है वो शांत हो सकता है। कि पहले रुको, pause, think, pray, speak softly. अभी ऐसे नहीं है, ये कहने के बाद भी ऐसे नहीं है कि हर बार क्रोध शांत हो जाएगा, क्योंकि क्या है, वो दूसरे व्यक्ति पे निर्भर है। ये Prahlāda ने नरसिंहदेव के क्रोध को शांत कर दिया, पर Prahlāda जो है हिरण्यकशिपु के क्रोध को शांत नहीं कर पाए, क्योंकि हिरण्यकशिपु वो एक क्रूर प्रवृत्ति के व्यक्ति थे। तो ऐसे नहीं है कि हर व्यक्ति के क्रोध को शांत हो जाएगा, हो जाएगा, पर साधारणतया भक्तों, हम भक्तों के समाज में रहते हैं, साधारणतया अच्छे लोगों के समाज में रहते हैं हम, तो जो ऐसे आसु, पूरी तरह से आसुरी प्रवृत्ति के लोग कम होते हैं, होते हैं पर बहुत कम होते हैं। तो अधिकांश परिस्थितियों में अगर हम ये चार चीजें करेंगे तो क्रोध को कम करने की संभावना काफी और बढ़ जाती है। Does it answer your question?
Yes Prabhu ji, thank you so much Prabhu.
Thank you for that wonderful question. Hare Krishna.
আ- অনন্ত বলভদ্র প্রভু, আপনার কোশ্চেনটা জিজ্ঞাসা করতে পারেন। আনমিউট করে নিন প্রভু।
हरे Krishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
Hare Krishna, Dandavat.
प्रभु जी मेरा क्वेश्चन है कि हमारे लिए ज्यादा प्रॉब्लम है अपने डिजायर्स जो है, जैसे Prahlad Maharaj was completely free from all wrong desires, but in our case the desires are mainly problem. तो कभी-कभी हम अनर्थों से संघर्ष करते हैं, लेकिन देखा जाता है कि after certain time it again come back, तो फिर से थोड़ा हम कोशिश करते हैं तो फिर से ये कम बैक हो जाता है। तो कभी-कभी ये संघर्ष में लगता है कि भगवान सच में हमारे मतलब हेल्प करना चाहते हैं, ऑब्वियसली हेल्प करना चाहते हैं, तो how to see in this situation that actually God is helping us, या कैसे देखेंगे उसको?
हम्म, ये काफी, ये एक तरह से आजीवन संघर्ष होता है ये, कि हम जब हमारे भौतिक इच्छाएं जो होती है उनसे मुक्त होने का प्रयास करते हैं, पर वो इच्छाएं बार-बार आती रहती हैं।
करेक्ट, हाँ। हाँ, हाँ।
तो इसके <clears throat> दो उदाहरण दूंगा मैं कि जब हमारे जीवन में भौतिक इच्छाएं बार बार जाती है पर वापस आ जाती है, भौतिक इच्छाएं जाती है आती है, तो उसको हम कैसे समझ सकते हैं क्या भगवान हमारी मदद कर रहे हैं? तो दो उदाहरण है। एक है कि सागर है, सागर के तट पर लहरें हमेशा आएगी। स्रोतो गणस्तमरणम भज वासुदेवम, भागवतम के भागवतम श्लोक आता है कि सर यत्पाद पंकज पलाश विलास भक्त्या, कि जो जैसे सागर के तट पर लहरें आएगी वैसे ही हमारे हृदय में इच्छाओं की वासनाओं की लहरें आती है। तो अभी हम क्या कर सकते हैं, एक तरह से जो आत्मा है वो तटस्थ शक्ति है, जो मतलब आत्मा जो है वो तट पे रहता है। एक ये यहाँ पे भगवान है, यहाँ पे माया है, और हमारी जो एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है, हमारी स्वाभाविक स्थिति जो है, हम तट पे है। पर क्या होता है, जितना हम भक्ति करते हैं उतना अभी साधारणतः हमें दृष्टि वो सागर की ओर होती है और ये लहरें आ रही है, पर जितना हम भक्ति करते हैं तो हमारा जो हृदय, हमारा जो है वह साग, वो माया की ओर से भगवान की ओर मुड़ने लगता है। और जितना वो हमारा भगवान की ओर मुड़ता है उतना वो इच्छाओं का प्रभाव हम पर कम होता है। कैसे है कि जो लहरें तो आएगी, पर अगर मान लीजिए अगर हम आ, हम जो नीचे जमीन है हमारी, वो जमीन भी कमजोर है या हम एक फर्मली खड़े नहीं हैं, तो लहरें आएगी तो लहरें हमें वो गिरा देगी, लहरें हमें ले जाएगी। पर अगर हम सक्षमता से खड़े हैं तो लहरें जो है हमें ले नहीं जाएगी। तो जो उस क्या है कि हम ये अपेक्षा नहीं कर सकते हैं कि लहरें आना बंद हो जाएगा, लहरें तो आएगी। शक्नोति हैव यः सोढुं प्राक् शरीर विमोक्षणात् काम क्रोधोद्भवम वेगम संयुक्तः स सुखी नरः। पांचवें अध्याय के तेईसवें श्लोक में भगवान बताते हैं जो लहरें जो है वह आते रहेगी, आते रहेगी, पर क्या होगा जब हम भक्ति करेंगे इतनी, वो लहरों से हम उतना प्रभावित नहीं होंगे। ये कैसे होगा कि दो चीजें हैं, बाहर से प्रलोभन हमारे मन के अंदर आ रहे हैं और हमारे अंदर से एक उद्वेगन हो रहा है कि मुझे ये चीज करनी है, तो बाहर से प्रलोभन तो आते रहेंगे, पर जितना हम हमारी दृष्टि भगवान की ओर केंद्रित करेंगे, भगवान की सेवा, भगवान का स्मरण, भगवान का कीर्तन उसमें करेंगे, तो ये जो प्रलोभन है उसका प्रभाव हम पर कम हो जाएगा। तो भगवान शब्द इस्तेमाल करते हैं सत्तरवें श्लोक में दूसरे अध्याय के, न काम कामी, कि न काम कामी मतलब काम तो आएगा, काम इच्छाएं तो आएगी, पर वो इच्छाओं पे हम कार्य नहीं करेंगे। तो ये एक है कि हम जो है हमारा, हम जो हमें सकारात्मक कार्य करना है उसमें और सुदृढ़ हो जाते हैं। और दूसरा उदाहरण दूंगा मैं, आ, आप सब जानते हैं कि कभी-कभी लोग ऐसे वो arm wrestling, what is arm wrestling? जैसे मान लीजिए दो, दो लोग मुष्टि अपने हाथ से से संघर्ष कर रहे हैं, और किसी के हाथ को नीचे गिराता है। आर्म रेसलिंग आप सबको पता होगा, मैं दिखा रहा हूं तो समझ गया होगा। तो क्या होता है कि अगर मान लीजिए दो लोग आर्म रेसलिंग कर रहे हैं, तो अभी इसमें क्या है कि एक व्यक्ति बड़ा बलवान है और वो व्यक्ति दूसरे के हाथ को भी गिरा रहा है।
Yes, yes.
तो कभी-कभी वैसे गिराने लगता है, गिराने लगता है, हमको लगता है कि अरे ये, ये तो इतना शक्तिशाली है, इतना भी रोक, रोकने का प्रयास कर रहा हूँ, ये दर्द हो रहा है, कब तक रोक सकता हूँ, छोड़ देते हैं। पर मान लीजिए ये ऐसी मैच है, जैसे भी क्रिकेट में मैचेस होते हैं, टेस्ट मैच पांच दिन चलता है, पर टी ट्वेंटी जो होता है वो सिर्फ बीस, बीस ओवर के लिए होता है। तो हमारे जैसे अगर हम मान लीजिए कि हमारे ऐसे हमारी इच्छाओं के साथ हमारी मैच है, तो ये एक ऐसे आर्म रेसलिंग मल्ल ये हस्त युद्ध की मैच है ये। तो अभी हस्त युद्ध की मैच है, पर ये किसी टाइमिंग की मैच है ये। तो ये तीन मिनट, पांच मिनट, सात मिनट, दस मिनट की मैच होती है। तो मतलब क्या है, जब हमें हमारे मन में इच्छाएं जागृत हो जाती है तो ऐसे लगता है ये सहन मैं कभी कर ही नहीं पाऊंगा, कब तक सहन करूंगा। पर ऐसे नहीं कि जब इच्छाएं आती है वो हमेशा के लिए रहने वाली है। वो इच्छाएं आती है और उस समय ऐसे लगता है कि अरे ये सहन नहीं कर पाऊंगा मैं, पर वो कुछ समय के लिए आएगी और अपने आप चली जाएगी। तो हमें ऐसे ये ये जो हाथ को पकड़ के रखना है, पूरे जीवन भर पकड़ के रखने की जरूरत नहीं है। वो दो तीन मिनट अगर हम पकड़ के रखेंगे उसको तो अपने आप वो इच्छा चली जाएगी। अगले बार आएगी कुछ समय के साथ, कुछ दिनों के बाद आएगी, कुछ हफ्तों के बाद आएगी, पर जब आएगी तो एक बार हम उसको पकड़ के रख पाए तो उतना हमारा आत्मविश्वास बढ़ जाएगा, उतनी हमारी शक्ति बढ़ जाएगी। तो वह क्या है, जब वो इच्छा आती है तभी ऐसे नहीं सोचना हमें कि ये जिंदगी भर आते रहेंगे, चाहे जिंदगी भर आएगी भी, पर उसी मात्रा में जिंदगी भर नहीं रहती है। तो जो इच्छाएं आती है दे कम इन वेव्स। जब लहर आती है तो काफी शक्तिशाली होती है, पर लहर चली जाती है। तो इसीलिए बाय बाय अंडरस्टैंडिंग कि हम, अगर हम एक तो है कि भगवान की भक्ति में एकाग्र होना है, पर ये इच्छाएं कैसे काम करती है अगर हम समझ जाते हैं तो फिर वो इतनी भयावह नहीं लगती है। और जितना हम भक्ति करते रहेंगे तो वो उसकी इच्छाओं की शक्ति भी और धीरे धीरे कम हो जाएगी। पर अगर यहाँ तो our, I conclude with this कि we need to जज our spiritual advancement not by the presence of desires but by the presence of our intention. कि इच्छाएं आ रही है इसका मतलब मैं अशुद्ध, मैं अशुद्ध ही हूँ, इच्छा आ रही है मतलब भगवान मुझ पे कृपा नहीं कर रहे हैं, इच्छा, इच्छाएं आ रही है मतलब मैं भक्ति में प्रगति नहीं कर रहा हूँ, ऐसे नहीं है।
कि इच्छाओं का, इच्छाएं जब आती है तब हम क्या करते हैं। क्या हम इच्छाओं की पूर्ति करना चाहते हैं, क्या इच्छाओं का सहन करना चाहते हैं, इच्छाओं का प्रतिकार करना चाहते हैं, क्या भगवान की भक्ति की इच्छा है उसको बल बरकरार, बरकरार, बरकरार करना चाहते हैं। So don't look at your spiritual advancement based on your desires, look at your spiritual advancement based on your intentions. कि अगर, अगर इच्छाओं के आधार पर हम देखें तो हमको लगा कि इच्छाएं जाएंगे, क्या मैं प्रगति कर रहा हूँ, पर अगर हमारा जो संकल्प है, हमारी जो, अ, हमारी जो आका, हमारा जो क्या महत्वपूर्ण का समझते हैं हमारे जीवन में, क्या करने का हम प्रयास कर रहे हैं, वो देखेंगे तो जरूर हम देखेंगे कि हमारा भक्ति करने का जो दृढ़ संकल्प है बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, और इस तरह से हम वास्तव में प्रगति के मार्ग में हैं। Okay,
Thank you, thank you very much, Prabhu.
धन्यवाद।
আর কারো কোনো প্রশ্ন আছে? আনমিউট করুন, আনমিউট করে আপনার প্রশ্ন, আহ, জিজ্ঞাসা করতে পারেন। আর যদি কারো কোনো, পিয়ালি মাতাজি বলুন। পিয়ালি মাতাজি আপনাকে রিকোয়েস্ট পাঠিয়েছি, আহ, আনমিউট করার জন্য। আচ্ছা আচ্ছা, আর কার কোনো প্রশ্ন আছে? হ্যাঁ পীযূষ প্রভু।
হরে Krishna প্রভু,
হ্যাঁ প্রভু।
হ্যাঁ পিয়ালি মাতাজি।
Krishna,
আমার ভাই একটা গান
হ্যাঁ, আপনার নেটওয়ার্কের প্রবলেম হচ্ছে।
ভাই একটা গান।
আচ্ছা আচ্ছা, গানটা পরে, গান পরে, আমি কা- ক্লাসটা শেষ করি। আহ, পীযূষ প্রভু, আপনার কোনো প্রশ্ন আছে?
হ্যাঁ প্রভু।
হ্যাঁ প্রভু, দণ্ডবত প্রণাম।
প্রভু হরে Krishna, দণ্ডবত প্রণাম প্রভু।
ধন্যবাদ।
धन्यवाद।
প্রভু, ওই মাঝে মধ্যে আমরা জপ করতে করতে এবং এই ঠাকুরের আলোচনা করতে করতে বড় বি- মানে বিমন অন্যমনা হয়ে যায়। প্রভু আপনি একটু হিন্দিতে বলে দেবেন, তাহলে এটাকে কন্ট্রোল করার জন্য আমাদের কি করতে হবে?
আচ্ছা আচ্ছা। हाँ, प्रभु जी, प्रभु,
আমরা প্রচন্ড আনমনা হয়ে যাই, মানে অন্য চিন্তা বেশি ঢুকে যাচ্ছে মাথায়।
प्रभु जी पूछ रहा है कि जब हम जॉब करते हैं या क्लास वगैरह श्रवण करते हैं, तो श्रवण करते वक्त या जॉब करते वक्त कभी-कभी हमारा जो माइंड है कभी और चला जाता है। हम कोशिश करते हैं माइंड को रुकने के लिए, रुकने के लिए अपने आप, आप पे काबू नहीं कर पाते, कहीं और चला जाता है। तो इस अवस्था में हम क्या कर सकते हैं, कैसे माइंड को जॉब की तरफ या लेक्चर की तरफ और भी और भी ज्यादा फोकस करें?
हम्म, यह तो वास्तव में सबका सब, सबका संघर्ष है, सबका यही परिस्थिति है, क्योंकि मन जो है स्वभाव से ही अस्थिर होता है। तो अगर मन अस्थिर हो रहा है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? वास्तव में हमें Bhagavad-Gita में बताते हैं कि अभ्यासेन तो कौन्तेय वैराग्येन च गृह्यते, कि अगर मन पे निर्भर, निर्धार, मन पे हमें काबू प्राप्त करना है तो क्या है, एक है अभ्यास, कि मन भाग रहा है, अगर उसको उसको केंद्रित करना है तो हमें प्रैक्टिस करना है। अभ्यास मतलब क्या है कि ऐसे नहीं सिर्फ जप करते रहो, हाँ जप करना महत्वपूर्ण है, पर अगर मान लीजिए अगर हमको कोई तीर मारना है, अभी अर्जुन जो थे वो तीर मारने वाले योद्धाओं में सर्वश्रेष्ठ थे, मतलब क्या था कि बराबर निशाने पे तीर लगाते थे वो। तो उसी तरह से क्या है कि हमें प्रयास करना है, मन भागता है इधर उधर, जब कोई कोई आर्चर है, कोई धनुर्योद्धा है, ऐसे नहीं है कि पहली बार वो तीर मारते हैं तो वो तीर निशाने पे लगता है, तो कभी कभी पहले तीर मारते हैं और यहाँ पे निशाना है वो उधर चला जाता है तीर, पर ठीक है हर बार मैं प्रयास कर रहा हूँ निशाने की ओर कम से कम आंखें तो लगाता हूँ और वो तीर मारता हूँ। तो जितना मैं प्रयास करूंगा धीरे धीरे, सिर्फ तीर छोड़ना जरूरी नहीं है, वो निशाने पे केंद्र करके तीर छोड़ना है। तो उसी तरह से हम सोचते हैं, सोच सकते हैं कि हर बार हम जब कर रहे हैं तो हम वो निशाने पे तीर लगाने का प्रयास कर रहे हैं। और ये समझना बहुत महत्वपूर्ण है कि failure is not the opposite of success, failure is the pathway to success. कि अपयश जो है, हम कभी सोचते हैं अपयश और यश ये दो विरोध है, मुझे अपयश मिल रहा है मतलब मैं मुझे यश नहीं मिल रहा है, तो इन दो हम सोचते हैं कि दोनों ये विरोध में है, पर विरोध में नहीं है हमेशा वो। Failure is the pathway to success, मतलब अपयश ही यश का दरवाजा है। हम अपयश से ही यश की ओर जाते हैं। कोई व्यक्ति अगर कहता है कि अरे मेरा तीर वो निशाने को लगेगा नहीं, इसलिए तीर मारने का फायदा क्या है, तो अगर ऐसे सोचे, सोचेगा तो कभी भी तीर लगने ही वाला नहीं है। वो तीर निशाने में कब लगेगा? जब प्रयास करेंगे, प्रयास करेंगे, प्रयास करेंगे। मैं इंग्लैंड में था प्रचार करते समय, और वहां पे इंग्लैंड में अभी आजकल तो कोई धनुष्य बाण से युद्ध नहीं करता है, पर फिर भी वो होता है गन से कभी कोई टारगेट शूट करते हैं, और ऐसे उसमें वो भी एक स्पोर्ट्स है, वो भी एक खेल है, इसमें ओलंपिक मेडल वगैरह बड़े बड़े मेडल्स भी मिलते हैं। तो वहां पे एक व्यक्ति है जो आर्चर है, गन शूटिंग करते हैं, और वो अभी काफी वो चैंपियन जैसे बन गए इंग्लैंड में। तो मैं उनसे बात कर रहा था, वो अभी भक्ति में भी आ गए थे, तो बोलते हैं कि उन्होंने अब तक उनके जीवन में जैसे प्रैक्टिस शॉट्स होते हैं, उन्होंने लगभग बचपन से पांच करोड़ से ज्यादा शॉट मारे होंगे, और पांच करोड़ से बाद शॉट मारने के बाद अभी क्या है कि बीस शॉट मारे गए तो बीस शॉट में से अभी एक शॉट उनका जो बराबर बुल्सआई कहते हैं, बुल्सआई मतलब जहां पे मारना है वहां पे जाता है। तो साधारण जीवन में भी कोई चीज को अगर किसको चीज उनको गोली मारनी है, निशाने पे लगनी है, तो इतना प्रयास करना है, पांच करोड़ बार मारना पड़ता है। तो वो उन्होंने वो प्रयास किया, इसलिए अभी उस सक्षमता में पहुंचे हैं। तो ऐसे मत सोचिए कि अगर मन भाग रहा है, मन इधर उधर जा रहा है, मतलब ये हमारे भक्ति में अपयश है। वो अपयश कब है? जब वो मन भाग रहा है और उसे हम भागने देते हैं, और न केवल उसे भागने देते हैं पर उसके साथ हम भाग जाते हैं। पर अगर हम प्रयास भी करें, ठीक है भाग रहा है उसको वापस लाओ, भाग रहा है वापस लाओ, इस प्रयास में ही हमारा यश है। क्योंकि क्या हो रहा है, हम निशाने पे तीर मारने का प्रयास कर रहे हैं। तो अगर ये हम समझ जाएंगे कि failure is not the opposite of success, failure is the pathway to success. कि अपयश, मन भागना यह हमारे जप का अपयश नहीं है। मन भाग के, मन भागेगा, हम उसे वापस लाने का प्रयास करेंगे। यह हमारे जप में और भक्ति में यश का मार्ग है। यह समझेंगे तो उससे हमें सांत्वना मिल सकती है, उसमें आप, हमारा आत्मविश्वास और बढ़ सकता है और आगे बढ़ सकते हैं। और दूसरा चीज ये है कि न केवल प्रैक्टिस है, भगवान दूसरा कहते हैं वैराग्य। वैराग्य मतलब क्या है कि यहाँ पे कि जो चीजें हमारे मन को उत्तेजित करती है, भागने के लिए प्रवृत्त करती है, उन चीजों से थोड़ा दूर रहे, उन, उन चीजों के प्रति थोड़ा वैराग्य लाने का प्रयास करें, कम से कम जप के समय। और मान लीजिए अगर हम जप करने को बैठते हैं सुबह और कोई कहता है कि मैं तुम्हारे सामने एक महाप्रसाद का प्लेट रखे रखूंगा, पूरी, पकोड़ा, पुलावा, पनीर सब्जी, स्वीट्स, और अभी आप उसके सामने उस सारे वो प्लेट की ओर देखो, आंखें बंद नहीं करनी है, आंखें उधर उधर देखना नहीं है, उसकी ओर देखो और पूरे ध्यान से जप करो। अभी कहां तक संभव है वो? अगर हम वो महाप्रसाद की ओर देख के जप करने का प्रयास करेंगे तो मन उसकी ओर ही चला जाएगा। अभी महाप्रसाद ग्रहण करना ये भी भक्ति की ही सेवा है, भगवान ने महाप्रसाद दिया है तो जरूर उसका ग्रहण करो, पर जप के समय नहीं। जप के समय क्या है, ठीक है महाप्रसाद है अभी नहीं, ये कहीं और रख दो और मैं भी जप करूंगा। तो, तो तब तो उसी तरह से क्या है, वैराग्य का मतलब क्या है कि जो चीजें हमारे मन को उत्तेजित करती है उससे थोड़ा दूर रहो। शायद हो जाएगा तो जप करना है तो फोन को दूर रख दो, या फोन अगर हमें पास में रखना ही है तो सब मैसेजेस ऑन मत करो, कोई जरूरी मैसेज होगा तभी देखना है, बाकी सब मैसेजेस को ऑफ कर दो।
बेहतर है कि सुबह के समय में जप करो, तो उस समय क्या होता है, इतने सारे उत्तेजित करने वाली चीजें नहीं होती है। और जप के समय ही नहीं, साधारणतः हमारे जीवन में जो चीजें हमारे मन को उत्तेजित करती है उससे थोड़ी दूरी रखेंगे तो क्या है, मन को इधर उधर भागने के लिए भी शक्ति लगती है। वो शक्ति कहाँ से आती है? जहां जिन चीजों के द्वारा आ, हमारा मन उत्तेजित होता है उसके द्वारा वो मन को शक्ति मिलती है। तो वो मन की शक्ति को हम कर कम कर देंगे तो क्या होगा, मन का भागना भी धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो अभ्यास और वैराग्य से धीरे धीरे हम हमारा मन भगवान में और केंद्रित कर सकते हैं। ठीक, धन्यवाद। हरे Krishna.
ধন্যবাদ প্রণাম প্রভু।
धन्यवाद प्रभु।
হরে Krishna. তো আমরা একবার সকলে হরে Krishna মহামন্ত্র উচ্চারণ করে আমরা, আচ্ছা মাতাজি প্রশ্ন করবেন?
হ্যাঁ, হরে Krishna প্রভু, দণ্ডবত প্রণাম।
धन्यवाद। This is the last question. I have to go after this. Thank you. Yeah, बोलिए माता जी।
ये जो टाइम हम जप करता है, जप के जप में मन तो लग जाता है और लगने के बाद अ, ऐसा होता है भोग निवेदन कर, करने का टाइम आता है, लेकिन जप छोड़ने का इच्छा नहीं होता है। एक तो फिर भी जप छोड़ के भोग निवेदन करता है, बाद में जप में जितना इंटरेस्ट था इतना आउट आता नहीं, सारा समस्या होता है इसमें।
ये अगर जप में जप कर रहे हैं, जप में रुचि आती है, पर फिर भोग करने के लिए हमको जप रोकना पड़ता है, पर उसके बाद में वापस जप में उतनी रुचि नहीं आती है, उतना नहीं आती।
इतना आता नहीं।
एक्चुअली अगर कभी भी जप में रुचि आ रही है तो ये भाग्य का लक्षण है। और एक तरह से जितनी भी रुचि जब भी आती है उसके लिए हमें कृतज्ञ होना है। और ये एक चीज है। दूसरी चीज है कि जप का मतलब भी क्या है वास्तव में। हम जप का मतलब कि हे भगवान आप मुझे आपकी सेवा में लगाओ, वो भाव है। तो अगर वही भाव वास्तव में है कि हे भगवान आप मुझे आपकी सेवा में लगाओ, तो अगर हमको जप करने के बाद भगवान को भोग लगाने की से-, सेवा मिल रही है तो एक तरह से वह भी जप की ही, जप की ही पूर्ति है। वो जप करने का यश है कि हमको जप करने के बाद भगवान की सेवा करने का मौका मिल रहा है। तो इस तरह से ये उनको दोनों अलग-अलग चीजें मत देखो आप कि जो आप जप कर रहे हैं और जप में मन लग रहा है उसके मतलब है कि भगवान आपसे प्रसन्न हो रहे हैं, और आपको ये जप करना भी सेवा है और भोग लगाना भी सेवा ही है। और अगर इस तरह से हो, दोनों में हमारा दोनों सेवा मिल रही है हमको तो अच्छा ही है। पर अगर ऐसे हो रहा है कि थोड़ा व्यत्यय होता है तो फिर थोड़ा अगर आपका शेड्यूल एडजस्ट कर सकते हैं आप, और जो है जब जब भोग लगाने के पहले आपका कम जो कम जो जो माला आप कर रहे हैं वो पूरा कर सकते हैं, तो फिर क्या है कि आपको जप करने की भी संतुष्टि मिल जाएगी और आप जो भगवान को भोग लगा रहे हैं उसको ऐसे नहीं लगेगा कि अच्छा ये भोग मेरे जप के बीच में आ रहा है, जब पूरा हो गया है अभी मैं भोग कर रहा लगा रहा हूँ। तो थोड़ा अगर आपके दिनचर्या को एडजस्ट कर सकते हैं, शायद पहले थोड़ा जल्दी सो जाइए, जल्दी उठ जाइए, तो उससे दोनों साथ में कर सकते हैं। पर अगर दोनों साथ में नहीं भी हुआ है तो अगर सेवा भाव रखेंगे तो क्या है कि वो भोग लगाने का मौका जो है वह आपके जप की ही एक तरह से यश के रूप में है। तो आप ऐसे सोच सकते हैं कि जिस भगवान का नाम मैं ले रही थी अभी मैं ले, तो उसी भगवान को कि अभी मुझे सेवा करने का मौका मिल रहा है। तो इसलिए दोनों को ऐसे don't see them as two opposing activities, see them as two similar activities. जैसे मैंने ये जो विरोध कार्य नहीं है वो एक ही कार्य है। जैसे मान ले अभी मैं ये अब ये गोली मारने का या तीर मारने का उदाहरण दे रहा था, तो अगर भगवान पर मन लगाना ये हमारे तीर मारने के समान है, तो जप करना मतलब एक दिशा से हम तीर मार रहे हैं और भोग लगाना मतलब दूसरी दिशा से तीर मार रहे हैं। हम प्रवचन सुन रहे हैं वो भी तीर ही मार रहे, तीसरी दिशा से तीर मार रहे हैं। तो कभी-कभी कैसे होता है कि किस कुछ लोगों को एक दिशा से तीर मारना आसान हो जाता है, दूसरी दिशा से मारना थोड़ा कठिन हो जाता है। तो कुछ लोगों का मन है वो कथा में आसानी से लग जाता है, जप में आसानी से नहीं लगता है। अधिकांश लोगों का मन कीर्तन में आसानी से लग जाता है, जप में तो आसानी से लग जाता है। पर ये कीर्तन और जप या कथा या जप या भोग लगाना और जप, ये सब ऐसे नहीं कि ये अलग-अलग चीजों पे हम तीर लगा रहे हैं, वो एक ही जगह पे तीर लगा रहे हैं। तो अगर वो एक समन्वय अगर हम देखते हैं तो फिर इतना विरोध नहीं लगेगा हमको, और सब कार्यों से हम भगवान में केंद्र लगा सकते हैं, हमारे सब भगवान में हम हमारा मन केंद्रित कर सकते हैं। हरे Krishna.
হরে Krishna. তো সকল ভক্তবৃন্দ আমরা সবাই আনমিউট করে Chaitanya Charan Prabhu আমাদের এত মূল্যবান সময় প্রদান করেছেন এবং ওনার কৃপায় আজকে আমরা নৃসিংহদেবের এত সুন্দর কথা শ্রবণ করতে পারছি। সবাই আমরা প্রভুকে একবার হরে Krishna মহামন্ত্র উচ্চারণ করে প্রভুকে সম্ভাষণ জানাবো। সবাই বলুন হরে Krishna হরে
হরে Krishna
Hare Krishna Hare
Krishna
Krishna Krishna Krishna Hare Hare,
Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram
Ram Hare Ram Ram
Rama Hare
Ram Ram Hare Hare.
Hare Hare.
Hare. জগৎগুরু শ্রীল প্রভুপাদ কে
জয়।
ভগবান কে
जय
चरण प्रभु के गौर प्রেমানন্দে
प्रभुपाद की जय।
হরি
Love you all. Hare Krishna.
হুম। খুব ভালো, জপের মধ্যে রুচিটা এসছে, কিন্তু
Thank you, Giriraj Kripa Prabhu. Thank you, Nityanand Prabhu, for this opportunity to s-, be of some service to all of you in Mayapur Dham.
যে
Please pray to Lord Nṛsiṁhadeva so that I can also purify my heart and become attracted to the Lord.
একদম।
Thank you. Hare Krishna.
Hare Krishna.